दिपिका पड़कॉन का साथ क्या छूटा तो क्रिकेटर युवराज सिंग को साथ मिल गया है होड विपाशा बासु का अच्छा इसका मतलब है कि जहां पहले विपाशा ने फिल्म प्रमोशन में दिपिका के बॉइफरेंड रन्मीर का साथ निभाया है वहीं अब वो दिपिका के एक्स बॉइफरेंड का भी साथ भुखू भी निभाएंगी एक्जाक्ली नंदनी लेकिन परस्नल तौर पर नहीं बलकि एक एड में युवराज के साथ नजर आकर हालेकिन इस बात में कोई शक नहीं है कि परस्नल हो या प्रोफेशनल रिलेशनशिप्स विपाशा को अपने रिलेशनशिप्स अमाला पूरी तरह से आता है पहली दिपिका को पीछे छोड रनबीर के साथ साथ फिल्म बचना एहसीनों के फिल्म प्रोमोशन में सबसे आगे रही विपाशा बासू जिसकी वज़े से दिपिका और रनबीर के रिष्टे में थोड़ी खटास आ गई पर बाद में दिप्स ने अपने और दिपिका के बीच के विवाद को बड़ी असानी से जुटला दिया लिकिन इधर रनबीर का साथ छुटा तो बिपाशा ने दिपिका के एक्स बॉइफरेंड क्रिकेटर युवराज सिंग का हाथ थाम लिया एक एड के जरिये जहां वो युवराज के साथ एक बड़ेट स्पोर्ट्स ब्राइंड को प्रमोट करती दिखेंगी वैसे तो पहले इस ब्राइंड के अम्बासडर जॉन एब्रेहम भी रह चुके है पर अब इसमें नजर आएंगी जॉन की लेडी लव बिपाशा अब जुब युवराज को बिपाशा का साथ मिलाएंड को बिपाशा का साथ मिला है तो शायद उनके बीते दिनों की याद भी जरूर ताजा हो गई होगी जब वो लाखो दिनों की धड़कन दिपिका के साथ हुआ करते थे जो भी हो यूवी काफी खुश किस्मत है क्योंकि एक बॉलिवुड ब्यूटी का साथ छूटा नहीं कि दूसरी का साथ मिल गया वैसे गौर फर्माने वाली बात ये है कि होट बिपाशा अपनी जोड़ी जादातर आक्टर्स के साथ जमाही लेती है फिर चाहे वो उनके रियल लाइफ लवर जौन इब्रहम हो या उनके लेटेस्ट अड्मारर रनवीर कपूर और अब बारी है युवराज सिंग के साथ जोड़ी जमाने की अब इसे होट बिपाशा की अदाओं का असर कहें या फिर उनके बिंदास अंदाज का अभिलाशा सिंग, जूम, मुबई